असलाम वाइकु मेरे भाईयों गैसे हैं आप सब लोग टिक टाक हैं मज़े में हैं टेक मसाला किए एक और जबरदस्ती फ्रेश एपिसोर के साथ आपका भाईया आपके सामने हाजर है और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे शौमी की चबलियों के बारे में बुझो मार विडियो एंट पर बात करेंगे यहां पर जो पहली टेक्नियू निकल के आ रही है वो गूगल की तरफ से निकल के आ रही है गूगल ने तीस से ज्यादा आप प्ले स्टोर के उपर से टिलीट कर दी है अगूज चाहिए वह गूगल के जाइप निकाल वायर किया और अप निकल के आ रही है गूगल की तरफ से अगली नियूज की बाद के रहे है तो यहां पर जो नियूज निकल के आ रही है वो है Poco की तरफ से Poco का M2 Pro उसको BIS Certificate जो है वो मिल गया इसका मतलब यह है कि काफी जल्दी यह स्मार्टफोनों में देखने को मिल सकता है यानि दो महीने के अंदर अंदर यह स्मार्टफोन जया वो रिलीस होता हुआ नजर आ सकता है काफी अच्छा स्मार्टफोन है मेरे ख्याल से मिड रेंज सेग्मेंट का जो है यह स्मार्टफोन निकल के आता है यहां पर 720G का chipset हमें देखने को मिल जाएगा 6.67 इंचिस की screen देखने को मिलेगी 48 Megapixel का quad camera setup देखने को मिलेगा 16 Megapixel का self-shooter और 5000 अमें अचकी बैटरी देखने को मिलेगी तो mid-range segment के अंदर काफी सबर्दस किसन की हमें option मिलने वाली है Poco M2 Pro की तरफ से अगली न्यूस की बात करें तो यार अगली न्यूस भी Xiaomi की तरफ से निकल के आ रही है Xiaomi Redmi K40 Pro जो है शायद हमें उसके साथ 33W का fast charger देखने को मिले यहां पर यह लिक निकल के आ रही है चाइना की एक 3C website है वहां पर हमें यह कोई लीक होता हूँ नजर आया है कि Redmi K40 Pro जो है 33W के fast charger के साथ निकल गया है को खास यहां पर हमें fast charging देखने को नहीं मिल रही है आजकल तो भाई 65W तक का charger हमें देखने को मेरा है flagship smartphones के अंदर और यहां हमें अगली निउस की बात करें तो यहां पर निउस निकल के आ रही है Samsung की तरफ से Samsung Galaxy Fold 2 जो है उसके अंदर हमें दो बैटरी देखने को मिल सकती है यानि अलग अलग पोर्शन के अंदर हमें अलग अलग बैटरी देखने को मिलेगी अगली निउस की बात करें तो यहां पर निउस निकल के आ रही है Oppo Find X2 की तरफ से इंडिया के अंदर यह smartphone 17 जून को रिलीज होना था लेकिन एक मसला यहां पर आ गया है इंडिया और चाइना के साथ जो कश्मकश चल रही है बोर्टर के उपर उसकी वज़ा से यह smartphone जो है वो डिले हो गया और online जो इनका launch event होना था वो cancel हो गया अब पता नहीं है smartphone जा वो दुबारा कब release होगा इंडिया के अंदर लेकिन जो इसका launch event था वो cancel कर दिया गया है इंडिया के अंदर काफी बुरी नियुस निकल आ रही है इंडिया वालों के लिए क्लिके सॉलेड किसमना smartphone पे रिलीज नहीं और अफिल आल के लिए अगली नियूस की बात करें तो यहार यहां पर नियूस निकलके आ रही है एक बार फिर शौमी की तरफ से शौमी के मी 10 और Mi 10 Pro के अंदर हमें Android 11, Beta 1 की जो है, वो स्पोर दिखनी को मिल जाएगी, यहाँ पर जो है, वो डाउनलोड अवेलेबल होगे, या अगर तो कोई डाउनलोड करना चाहे, Mi 10 और Mi 10 Pro के अंदर तो वो डाउनलोड कर सकता है, पकस्तान के अंदर जो है, वो कल यह आज ही बलके 19 जून है, आज यह स्मार्टफोन रिलीस किया जाएगा, वीडियो आज रिकॉर्ड कर रहा हूं तो इसलिए कल का बोला, लेकिन आज यह स्मार्टफोन रिलीस कर दिया जाएगा, अगली न्यूज की बात करें तो यहां पर न्यूज निकल के आती है असूस रगफोन 3 की तरफ से यह स्मार्फोन की हमें लाइब इमीज वो लीक होती हुए नजर आई है काफी जबरदस किसम का यह स्मार्फोन हमें लूप में दिखाई दे रहा है बैक के ओपर हमें डिफरेंट किसम गईज का जो कैमरा काटाव देखने को मिल रहा है काफी हैवी फून जो हमें देखाई दे रहा है तो देखती है कि इस तरह गए इस स्मार्फोन निकल के आने वाला है लेकिन एक चीज तो शौर है यह स्मार्फोन जो है वो सॉलेड स्मार्फोन आने वाला है हमें लिट किसम यहां पर हमें परफॉश्म ग UCs की तो टॉप नॉज किसम की तो टॉप नॉज की तो डी मोज़ देखने को मिल जईग है भाइट सा्इट पे अगर इसके देखें यह जो धं के पास अगर आपको नज़र आ रहां तो यहां पर हमें उसी तरह का कट नज़र आ रहा है elder उसकी यह जो है वो कूलिंग के लिए हमें देखने को मिलेगा जिस तरह कामेरागफों टू के अंदर देखने को मिला है तो देखते हैं क्या निकल के आता है इसके अंदर बारा लाइव इमेज में तो काफी जबर्दासुर स्मार्टफोन लग रहा है अगली नियूज की बात करें तो यहां पर नियूज निकल के आ रही है वो एक बार फिर Samsung की तरफ से निकल के आ रही है किस तरह की निकल के आती है यहां पर सिक्ष्ट के निकल के आने वाला है तो देखते हैं पिछले मौड़ल की निसपर जी तो भाई लाज के अंदर बात कर लेते हैं शौमी के हवाले से तो या शौमी को सिरफ मैं यही कहना चाहूंगा कि भाई क्या हो रहा है यहां पे यहां पे कुन मजाग हो रहा है पाकसान के अमाम को आप लोगों ने फुद्दू समझा हुआ है कि जिस तरह की मर्जी आप आप इसको हागते रहेंगे आप क्या चल के रहे है आप क्यों नहीं क्लेर करके बताते पोको एफटू प्रो आप लोगों ने पहले टीज करते रहे हमें के बीस जून को बीस जून को शे बजे लाउंच हीमेंट होगा आपने बचारे श्वेबकतर को भी बीच में लगा रहे हैं और पहले ही दस मिनट के अंदर जनाब उन्होंने आउट फारग होगे बैड़ गये हैं पता नहीं क्या सो यूनिट लेके आ थे पचास यूनिट लेके आ रहे थे या यूनिट अरेंज नहीं हो पा रहे है या पर पोको का स्मार्टफून यहां पर आमीर पा पता नहीं किस तरह की मेंटेलेटी है भाई मैं खुच शूमी मीट लॉट के लिए जो है वहाँ है पाकिसान के वां को पागल ना बनाओ फुद्दू ना बनाओ यह पता नहीं किस तरह की हरकते आप लोग करें यह यह चोड़ दें यार सीधी तरह स्मार्टफून रिलीस क करने हैं मुझे पता है आप लोगों के स्मार्टफून बहुत अच्छे हैं और फुद परसनी तो पर आप लोगों की स्मार्टफून का बहुत बड़ा फैन हूं लेकिन आपकी हरकतें देख किना मैं तोटली फैट अप हो गया हूं यह नहीं पता आप लोग क्या कर रहे हो थोड़े से सीधे हो जाओ अगर लाना है तो पूरा लाओ नहीं तो यह मैं पागलना बनावा माँ को आपकी मेरबानी आप लोग मुझे कोमेट्स बोक्स में जरूर बताएं कि शोमी हमारे साथ करना क्या चाहरा है यह किस तरह करना चाहरा है हमें 10,000 पेका डिसकाउंट का आप लोग कोई समझ नहीं आ रही मुझे अभी दो हफते फिर अवाम मारी मारी फिर फिर तोड़ा सा स्टोक आएगा फिर धक्यकाती बिरेगी अवाम तो इस वीडियो के लिए सरफ इतना ही भाई अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए गा चैनल को सब्सक् झाल झाल